एयर इंडिया का अधिकारी बोला, जल्द समाधान नहीं निकला तो जून तक बंद हो सकती है ये सरकारी कंपनी। मोदी राज में सरकारी कंपनी बीएसएनएल, एमटीएनएल बर्बाद होने के बाद अब देश की सबसे बड़ी सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया अगले छह महीने में बंद हो सकती है। एयर इंडिया के एक सीनियर अधिकारी ने बताया कि अगर एयर इंडिया के लिए जल्दी अगले जून तक कोई ठोस समाधान नहीं निकाला गया तो ये राष्ट्रीय विमान कंपनी बंद हो जाएगी। भारी कर्ज के बोझ में दबी सरकारी एयरलाइन कंपनी को अगर जल्द खरीदार नहीं मिला तो जून तक बंद हो सकती है। मोदी सरकार पर कटाक्ष करते हुए वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि टुकड़ों में व्यवस्था करने से काम नहीं चलेगा। अधिकारी ने यह भी कहा कि खड़े किए जा चुके 12 विमानों को दोबारा उड़ाने के लिए भी फंड की जरूरत है। जल्दी फंड नहीं मिला तो एयर इंडिया का हाल जेट एयरवेज जैसा हो सकता है। बता दें कि एयर इंडिया पर करीब साठ हजार करोड़ का भारी भरकम कर्ज है, लेकिन मोदी सरकार अभी भी एयर इंडिया में निवेश करने से कम कर रही है। केंद्र सरकार एयर इंडिया में और अधिक पैसे लगाने से इनकार कर चुकी है, लेकिन सवाल यह है कि जब सरकार से ही सरकार कंपनी से हाथ खड़े कर लिए हैं तो कंपनी चलेगी कैसे? अधिकारी ने कहा, हमें संचालन आवश्यकताओं के लिए सरकार से 2400 करोड़ रुपए की मांग की थी, लेकिन सरकार ने केवल 500 करोड़ रुपए पर ही हामी भरी है। जबकि यूपीए की मनमोहन सरकार ने 2012 में एयर इंडिया को 10 साल के लिए 30,000 करोड़ रुपए देने की मदद की घोषणा की थी। बड़ा सवाल यह है कि मोदी सरकार जब अपनी कंपनी के कामकाज विज्ञापनों के लिए हजारों करोड़ खर्च कर रही है, तब मोदी सरकार के काम से ज्यादातर सरकारी कंपनियां बंद क्यों हो रही हैं या बंद होने के मुहाने पर खड़ी हैं। एनपीआर के विरोध में अखिलेश बोले, मैं एनपीआर का फॉर्म नहीं भरूंगा, मुझे देश से निकाल कर दिखाएं। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने एनपीआर का विरोध किया और मोदी सरकार से कहा कि हमें एनपीआर नहीं रोजगार चाहिए। अखिलेश यादव ने यूपी के लोगों से कहा कि मैं एनपीआर का फॉर्म नहीं भरूंगा और आप भी ना भरे। नागरिकता कानून के बाद एनपीआर का विरोध भी लगातार बढ़ता जा रहा है। गैर बीजेपी राज्य पश्चिम बंगाल, केरल ने इसका खुलकर विरोध शुरू कर दिया है। अब अखिलेश ने भी मोदी सरकार के एनपीआर का खुलकर विरोध करना शुरू कर दिया है। केंद्र सरकार को चेतावनी देते हुए अखिलेश ने कहा कि मैं एनपीआर का फॉर्म नहीं भरूंगा, मुझे देश से बाहर निकाल कर दिखाएं। भारतीय जनता पार्टी नहीं तय करेगी कि कौन नागरिक है कौन नहीं। अखिलेश यादव ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जिक्र करते हुए कहा, हमारे पुराने लोगों ने हमें सिखाया है कि कैसे विरोध करना है। गांधी जी जब अफ्रीका में थे तो उन्होंने अपने पहले आंदोलन में कुछ कार्ड उठाकर जला दिए थे। जरूरत पड़ी तो मैं पहला व्यक्ति कहलाऊंगा जो कोई फॉर्म नहीं भरेगा। यह लोग हमें और आपको भटकाना चाहते हैं। हमें रोजगार के बारे में पूछते हैं तो ये लोग एनपीआर में लगा देते हैं, लेकिन आज नौजवानों को एनपीआर नहीं रोजगार चाहिए। हम सब तो यहाँ के नागरिक पहले से ही हैं, इसलिए हमें एनपीआर नहीं चाहिए।
उड़ीसा, बजरंग दल की गुंडागर्दी, हिंदू देवी देवताओं के अपमान का विरोध लगाकर दलित डॉक्टर को पीटा। देश में भीड़ हिंसा की वारदातें थमने का नाम ही नहीं ले रही है। ताजा मामला उड़ीसा के नाबरंगपुर जिले से सामने आया है, जहां एक दलित आयुर्वेदिक डॉक्टर को धार्मिक भावनाएं भड़काने के आरोप में घसीट घसीट कर पीटा गया। मामला जिले के झारी गांव इलाके का है। यहां भवतोड़ मंडल नाम के एक आयुर्वेदिक डॉक्टर ने अपना क्लिनिक खोला है। डॉक्टर पर आरोप है कि उसने बीमारी के इलाज वाले प्रमोशनल पोस्टर्स पर हिंदू देवी देवताओं की तस्वीर लगा दी है, जिससे इलाके में सक्रिय बजरंग दल के कार्यकर्ता भड़क गए और डॉक्टर की क्लिनिक पर धावा बोल दिया। कथित तौर पर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पहले डॉक्टर को खींचकर क्लिनिक से बाहर निकाला और बेरहमी से पिटाई शुरू कर दी। बजरंग दल के कार्यकर्ता यहीं नहीं रुके। इसके बाद वो लोग डॉक्टर को घसीटते हुए चौराहे पर ले गए, जिसके बाद डॉक्टर को घुटनों के बल बैठाकर सबके सामने माफी मंगवाई। इस मामले का वीडियो भी सामने आया है, जो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में बजरंग दल के कार्यकर्ता की गुंडागर्दी तो साफ तौर पर दिखाई जा सकती है। वह वीडियो में डॉक्टर को घसीट घसीट कर पीटते जा रहे हैं, लेकिन जब कार्यकर्ताओं ने इस गुंडागर्दी के बारे में पूछा तो उन्होंने भावनाएं आहत होने की बात की। उपद्रवी कार्यकर्ताओं का कहना है कि क्लिनिक में तस्वीरों के प्रदर्शन से उनकी भावनाओं का चोट लगा है, वह इसे नहीं लगने देंगे। इसी वजह से उन्होंने डॉक्टर को पीटा और सड़क पर घसीट कर माफी मांगने के लिए कहा। यहाँ सवाल यह है कि भावनाएं आहत होने पर किसी को पीटने का अधिकार उन उपद्रवी कार्यकर्ताओं को किसने दिया? क्या बजरंग दल के कार्यकर्ता खुद को कानून से ऊपर मानते हैं? सेनाध्यक्ष का राजनीतिक बयान आचार संहिता का उल्लंघन है, राष्ट्रपति जी इन्हें तुरंत हटाएं, कांग्रेस सांसद। नागरिकता कानून के खिलाफ विरोध करने वालों की आलोचना पर सेना प्रमुख लगातार घिरते आ रहे हैं। केरल से कांग्रेस के लोकसभा सांसद टीएन प्रतापन ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को एक पत्र लिखकर सेना प्रमुख बिपिन रावत को हटाने की मांग की है। प्रतापन के मुताबिक बिपिन रावत ने सैन्य कर्मियों के लिए तय की गई आचार संहिता का उल्लंघन किया है, जिस कारण उन्होंने राष्ट्रपति से सेना प्रमुख के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का अनुरोध किया है। सेना प्रमुख ने बीते 26 दिसंबर को एक कार्यक्रम में नागरिकता संशोधन कानून की आलोचना करने वालों पर टिप्पणी करते हुए कहा कि नेता वह नहीं है जो गलत दिशा में देश के लोगों का नेतृत्व करे, जिसके बाद तमाम नेताओं और पूर्व सैन्य अधिकारियों ने उनके बयान की आलोचना करते हुए कहा कि यह सेना का आचार संहिता का उल्लंघन है। कांग्रेस सांसद ने सेना प्रमुख के इस बयान को भाजपा के दबाव का नतीजा बताया है, जिससे साफ जाहिर होता है कि सेना प्रमुख ने राजनीतिक संगठनों के दबाव में देकर बयान देकर अपनी सारी हदें पार कर दी हैं। बता दें कि सेना के कानून की धारा 21 में सेना के अफसर या सेना के जवान को किसी भी राजनीतिक पार्टी या उसके द्वारा आयोजित सभा में हिस्सा लेने पर पाबंदी है। वहीं राजनीतिक मुद्दे पर प्रेस से बात करने या टिप्पणी करने पर नहीं मनाही है, लेकिन सेना प्रमुख का यह बयान इस नियम का उल्लंघन करता है।
बेदर्दी, योगी ने रैन बसेरे में गरीबों को कंबल बांटे। एक घंटे बाद अधिकारियों ने कंबल वापस ले लिए। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गरीबों को बांटे कंबल वापस ले लिए। योगी राजधानी लखनऊ के अस्पताल और रैन बसेरे को दौरा करने गए थे। उन्होंने वहां मौजूद गरीब और जरूरतमंदों को ठंड से बचने के लिए कंबल बांटे थे, लेकिन योगी के अधिकारियों ने उनके वहां से जाते ही तुरंत वापस ले लिए। योगी लखनऊ के लक्ष्मण मेला ग्राउंड और डालीगंज के रैन बसेरे का दौरा करने और कंबल बांटने गए थे, मगर योगी के कंबल बांटते हुए फोटो खिंचवाने के एक घंटे बाद ही वहां मौजूद अधिकारियों ने गरीबों से कंबल वापस ले लिए। योगी सरकार ने गरीबों के साथ यह धोखा ऐसे समय पर करा जब यूपी समेत पूरे उत्तर प्रदेश में ठंड लगातार रिकॉर्ड तोड़ रही है। ठंड से उत्तर प्रदेश में लोगों की मौत हो चुकी है, बढ़ती जा रही है और दर्जनों लोगों ठंड की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं। गरीबों के इस तरह का व्यवहार उनकी गरीबी के प्रति हमदर्दी को भी उजागर करता है। भाजपा सरकार और उनके नेताओं द्वारा गरीबों के साथ ऐसे विश्वासघात पहला नहीं है। इससे पहले भी प्रधानमंत्री मोदी का फसल के दाम आधा करने के झूठ का भी पर्दाफाश हो चुका है था, जिसको उजागर करने की सजा कई पत्रकारों अपनी नौकरी से हाथ धोकर दे रहे हैं। हो सकता है कि इस खबर को उजागर करने वाले पत्रकारों को भी अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़े।
माइंड द न्यूज़ रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।